Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा टॉपिक है आपके पर्सन की ट्रू करंट फीलिंग्स। आपके पर्सन क्या फील कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में और ट्रूली क्या फील कर रहे हैं, ये हम जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सबके लिए रीडिंग ओपन है और ये रीडिंग बिल्कुल टाइमलेस है। मेरी सारी रीडिंग्स टाइमलेस होती हैं, जब भी आपकी नज़र से गुजरेंगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। याद रखिएगा कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच। आप सब ने मुझे जितना प्यार दिया है और सपोर्ट किया है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all so much. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक भी कर, कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, शुरू करते हैं। आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन हमारे पास है ये वाइट क्रिस्टल, और ऑप्शन नंबर वन के लिए दो कार्ड्स आ गए, एक एक्स्ट्रा आ गया, मुझे सिर्फ एक ही लेना था। ऑप्शन नंबर टू है हमारे पास ये yellow stone crystal. Option number three है हमारे पास ये blue stone. So one, two and three तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाहते हैं, तीनों पाइल्स देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे आपकी इंट्यूइशन आपको गाइड करती है वैसे आप सिलेक्शन कर लीजिए। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ये वाइट स्टोन सेलेक्ट किया था, ये आपकी रीडिंग होने वाली है और हम देखेंगे आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स क्या हैं और, अ, उनकी करंट फीलिंग्स, और अगर उनकी कोई इंटेंशन, कोई उनका पॉसिबल कोई एक्शन हमें नज़र आएगा उस पर भी हम बात करेंगे। सो लेट्स सी कि इन दो कार्ड्स में क्या है। सो ग्रुप वन के लिए एक्स्ट्रा एक कार्ड आया। सो देखते हैं कि क्या आपके लिए मैसेज है। सो इसके ऊपर लिखा है your inner world is safe, embracing all your emotions to create a side और a state of flow. So इसका नंबर सेवन है। नंबर सेवन किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो आई रियली फील कि मे बी आप इनर वर्क कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, आप बैलेंस ज़िंदगी में लाने की कोशिश कर रहे हैं। आई डू फील कि आप काफ़ी इंटेंस समटाइम्स इमोशंस फील करते हैं, कभी कभार रोना आता है। बेसिकली आई फील कि क्योंकि इस वक्त आप लोगों की सेपरेशन चल रही है, जिन्होंने ग्रुप वन सेलेक्ट किया है, ये मुझे फील हो रहा है। ज़रूरी नहीं है कि आपकी सेपरेशन चल रही हो, बट आई जस्ट फील कि आप में से कुछ लोग डिफरेंट इमोशंस फील कर रहे हैं, बड़े इंटेंस इमोशंस, और मे बी आपको अपने इमोशंस को एम्ब्रेस करने की ज़रूरत है, आपको अपने इमोशंस से भागने की ज़रूरत नहीं है।
So let's see, control issues, let it go. Amazing, number 33 है। सो ये कार्ड्स मैं आप लोगों के साथ ही देख रही हूँ। So control issues, I really feel कि आप रिलीज़ कर रहे हैं जो चीज़ आपसे कंट्रोल नहीं हो सकती है। फाइनली आपको रियलाइज़ हुआ कि आप इस कनेक्शन को, सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, आप इस इंसान को चेंज नहीं कर सकते हैं और आप अपने आप को चेंज करेंगे, आप इनर वर्क करेंगे, आप लेट गो करेंगे। मे बी आप भुलाना नहीं चाहते हैं, बट आपने अपने आप को चूज़ करना सीखना शुरू कर दिया है। बेसिकली आप ये लर्न कर रहे हैं कि मुझे जो चीज़ मेरे कंट्रोल से बाहर है मुझे उसे कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना हम होल्ड ऑन करेंगे वो हमें उतनी ही ज़्यादा तकलीफ़ होगी। सो, ज़रूरी यही है कि चीज़ों को लेट गो कर दिया जाए जो हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। इसको हम यहाँ रख देते हैं। सो, अब हम ये देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट ट्रू फीलिंग्स क्या हैं। अब ये सारी चीज़ें आपके लिए मैं पिक कर रही थी, बट क्योंकि हम आपके पर्सन की करंट ट्रू फीलिंग्स देख रहे हैं, सो आई डू फील कि आपके पर्सन के भी कुछ कंट्रोल इश्यूज थे। मे बी वो आपकी साइड की स्टोरी अंडरस्टैंड नहीं करते थे और चीज़ों को कंट्रोल करने की उनको आदत है, वो कंट्रोलिंग थे मे बी। सो मे बी वो लर्न कर रहे हैं कि ये चीज़ उनको अपने अंदर हील करनी चाहिए और ये चीज़ वो क्यों करते हैं। एंड मे बी आपके पर्सन भी इनर वर्क कर रहे हैं और इस सारी सिचुएशन में आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं। सो, देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट ट्रू फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो मे बी आपके पर्सन भी बहुत से इमोशंस फील कर रहे हैं, अप डाउन फील कर रहे हैं अपने इमोशंस में वो। ओके, आपके पर्सन की current true feelings, truly truly कैसा फील कर रहे हैं इस वक्त आपके पर्सन। सो बॉटम पर हमारे पास है the emperor. So this is controlling energy, but I do feel कि ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी भी होती है, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी uh, लेने की एनर्जी भी है। सो मे बी आपके पर्सन सीरियस हैं इस कनेक्शन को लेकर, इसलिए भी ये कार्ड हमें नज़र आ रहा है। बट समटाइम्स उनको भी ज़रूरत है कि वो थोड़ा सा झुकाव अपने अंदर लेकर आएँ, थोड़े से फ्लेक्सिबल हों और आपकी साइड की स्टोरी भी सुनें। सो, उनका शायद ये होता है कि बस जो मैंने कहा है वही होगा, इट्स माई वे और द हाई वे, इस टाइप के इंसान है शायद। तो ये चीज़ उनको शायद लर्न करने की ज़रूरत है।
But with the emperor energy I feel कि ये इंसान सीरियस हैं इस कनेक्शन के लिए। But let's see more spirit हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा उनकी current feelings and true feelings मेरे व्यूअर के लिए क्या हैं। So we have ace of pentacles ये तो बड़ा अच्छा स्टार्ट है। एंड मे बी ये इंसान एक फ्रेश न्यू स्टार्ट चाहते हैं। ये क्या कार्ड था जो हमारी नज़र से गुजरा है? टू ऑफ सोर्ड्स था। Confusion. So we have four of wands. Wow, so this is a very nice energy. और एम्परर भी नंबर फोर है, सो फोर फोर भी किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। So this is a divine counterpart connection, soulmate और ट्विन फ्लेम। सो ये इंसान आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहते हैं। उनकी करंट ट्रू फीलिंग्स, मैंने आपको बोला कि ये इंसान सीरियस हैं आपके लिए। Amazing, oh my god, seriously the empress. हमने पहले एम्परर देखा और अब हमें एम्प्रेस का कार्ड नज़र आया है। सो ये इंसान आपको अपनी एम्प्रेस की तरह देखते हैं और ये इंसान आपसे कमिट करना चाहते हैं, ये इंसान आपके साथ चलना चाहते हैं। सो मे बी आप लोग ऑलरेडी मैरिड हैं और आपके पर्सन ये सोचते हैं आप उनके बच्चों की माँ हैं या उनके बच्चों के बाप हैं ऑब्वियसली। तो ये इंसान इस मैरिज को हील करना चाहते हैं। जिनकी शादी नहीं हुई ये इंसान शादी करना चाहते हैं। तो ये इंसान बेसिकली आपकी बहुत कदर करते हैं। दे रियली फील कि आप उनका परफेक्ट मैच हैं। ओ my god, the lovers. So this is a very very divine counterpart connection. <clears throat> इस लवर्स कार्ड में आप देखें कि यहाँ पर भी एक इंसान है और यहाँ पर भी। सो मे बी आप दोनों को सेपरेट वेज पर जाना पड़ा ताकि आप कुछ ना कुछ लर्न करके फिर यूनियन में आएँ। सो फार ये तो बहुत ही अच्छे मैसेजेस आ रहे हैं, ये इतने सारे हम नहीं लेंगे। बट एट ऑफ वॉन्ड्स नज़र आया, which means forward movement. So हमारे पास है द हाई प्रीस्टेस, फिर है हमारे पास अमेजिंग टेन ऑफ पेंटिकल्स। और आप देखें कि ये फोर ऑफ वॉन्ड्स के नीचे आए, दोनों ही फैमिली के कार्ड हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ग्रुप वन जिन्होंने चूज़ किया है उनमें से बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हैं। The lovers, this is so amazing, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एनर्जी है। And this is six of wands, victory, success. Oh my god, maybe किसी ने कोई ट्रॉफी जीती है, कुछ जीता है उन्होंने, कोई championship, I don't know, but बहुत स्पेसिफिक मैसेज है। पेज ऑफ कप्स, मे बी आपके अगर बच्चे हैं, मे बी आपके बच्चे ने बड़ी अच्छी पोजीशन ली है क्लास में, बड़ा अच्छा कर रहे हैं।
ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज था। बॉटम पर हमारे पास है नाइन ऑफ वॉन्ड्स, रेसलिंग में भी उनको रेसलिंग देखने का शौक है, बट नॉट गिविंग अप। इसका मतलब ये है कि आपके पर्सन इस कनेक्शन के ऊपर बिल्कुल भी गिव अप नहीं करने वाले हैं। उसके भी नीचे हमें फाइव ऑफ कप्स नज़र आ रहा है। मे बी आपने या आपके पर्सन ने किसी को खो दिया और वो उन्हें बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। बट फाइव ऑफ कप्स का ये मतलब है कि उनको रिग्रेट है, उन्हें दुख है जो पास्ट में उन्होंने किया। मुझे आप में से कुछ लोगों का यूनियन नज़र आ रहा है जो कि ऑलरेडी हो चुका है, मे बी आप लोग साथ हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे ये नज़र आ रहा है, ये स्पेसिफिक मैसेज है। और जो लोग साथ नहीं हैं वो साथ होने वाले हैं। यहाँ पर Taurus, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, Sagittarius, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। इसमें से कोई आपका या आपके पर्सन का हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं आपने ज़्यादा एनर्जी पे फोकस करना है। तो आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स इस वक्त ये हैं कि वो गिल्ट फील कर रहे हैं, उनको ये फील हो रहा है कि उनके कंट्रोल इश्यूज रहे हैं और इसी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए हैं इस कनेक्शन में। बट आई स्ट्रांगली फील कि ये इंसान यूनियन चाहते हैं और उन्होंने एक लम्हे के लिए भी ये नहीं सोचा कि आप लोगों का ब्रेकअप हो गया है या आप लोग सेपरेशन में हैं हमेशा के लिए। ऐसा एक मिनट के लिए भी उनकी नज़र से नहीं गुजरा है। दे रियली फील ट्रूली कि आप उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। You are absolutely the one. आपके पर्सन को कोई कन्फ्यूजन नहीं है इस बारे में कि आप उनके लिए वन हैं या नहीं। They really want to be with you. वो आपके साथ अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं। वो, वो सीरियस हैं इस कनेक्शन के लिए। मैंने आपको एम्परर कार्ड देखते ही बता दिया था और आप देखें कि यहाँ पर जितने भी कार्ड्स हमें नज़र आ रहे हैं सब ये बता रहे हैं कि वो कभी भी आपके ऊपर गिव अप नहीं करना चाहते। ये absolutely amazing and this is so wonderful. ये रीडिंग बहुत अच्छी है। आप देखें कि सारे ही कार्ड्स बहुत पॉजिटिव हैं। मच्योर कनेक्शन है, इसमें विजडम है, इसमें प्यार है। इस कनेक्शन के अपने चैलेंजेस ज़रूर हैं, बट आई डू फील कि इस कनेक्शन में बहुत ज़्यादा प्यार और अंडरस्टैंडिंग है। This is a divine counterpart connection. I really feel कि ये इंसान आप, आपके साथ सिर्फ ये लाइफ टाइम नहीं, बहुत से लाइफ टाइम्स गुजारना चाहते हैं। ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपके पॉइंट ऑफ व्यू को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं। ये इंसान आपको बहुत जल्द एक नया स्टार्ट ऑफ़र करने वाले हैं। जिनकी शादी नहीं हुई है वहाँ पर मैरिज होने वाली है, मैरिज प्रपोज़ल आ रहा है। आई रियली रियली फील कि ये कोई मामूली यूनियन नहीं होने जा रहा है आप लोगों का। आई फील कि कुछ लोगों का, कुछ लोगों की शादी होने वाली है बहुत जल्द, या कुछ टाइम के बाद आप लोगों की शादी हो जाएगी जब आप लोगों का यूनियन हो जाएगा। आई रियली फील कि इंसान आपके लिए बहुत सीरियस हैं। और ये भी मुझे नज़र आ रहा है कि मे बी आपके पर्सन आपको बहुत जल्द कहीं पर लेकर जाएंगे। मे बी आप लोग, अ, साथ में वेकेशन पर जाएंगे, कोई टूर करेंगे साथ में, कुछ लोगों के लिए ये नज़र आ रहा है। But I really really feel कि आपके पर्सन की जो एनर्जी है इस वक्त, जो उनकी ट्रू फीलिंग्स हैं, वहाँ पर कहीं पर भी मुझे ईगो नज़र नहीं आ रही है, कहीं पर भी मुझे कोई नेगेटिव फीलिंग नज़र नहीं आ रही है। I really feel कि आपके बारे में ये इंसान इस वक्त बहुत अच्छा सोच रहे हैं, आप दोनों बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं। अगर आप लोग सेपरेशन में हैं भी तो इस वक्त आप लोग बहुत ज़्यादा एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, बहुत ज़्यादा एक दूसरे की एनर्जी को फील कर रहे हैं। दोनों इस कनेक्शन पर वर्क करना चाहते हैं। आपके पर्सन ने आपके ऊपर गिव अप नहीं किया है और एक फ्रेश न्यू स्टार्ट वो आपके साथ चाहते हैं। I do feel कि ये इंसान आपसे अपोलोजाइज़ भी करना चाहते हैं, ये उनकी ट्रू फीलिंग्स हैं आपके लिए। दे रियली फील कि आप उनको कंप्लीट करते हैं और वो ये भी जानते हैं कि वो अक्सर आपको बहुत हर्ट कर जाते हैं और आप उनको मिस कर रहे हैं, आप उनको याद कर रहे हैं। वो ये जानते हैं, वो आपके दिल की फीलिंग बिल्कुल अंडरस्टैंड कर रहे हैं इस वक्त, चाहे आप लोग बात नहीं कर रहे हों, लेकिन वो भी आपकी फीलिंग को समझते हैं और आप भी उनकी फीलिंग्स को समझते हैं जब आप बात नहीं भी कर रहे होते। सो आपके पर्सन ने एक लम्हे के लिए भी आपके ऊपर गिव अप नहीं किया और ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं। दे रियली फील के यू आर द बेस्ट, आप में बहुत ज़्यादा आप अंडरस्टैंडिंग हैं, पेशेंस के साथ आप उनके साथ चले हैं। So they really love you, ये उनकी ट्रू ट्रू फीलिंग्स हैं। एंड I really feel कि अभी वो यही लर्न कर रहे हैं कि मुझे उसकी बात भी सुननी चाहिए, उसकी भी बात मुझे माननी चाहिए, म्यूचुअल चीज़ें होनी चाहिए, मुझे सिर्फ अपनी मर्ज़ी नहीं उसके ऊपर डालनी चाहिए। सो आई रियली फील कि ये इंसान काफ़ी कुछ लर्न भी कर रहे हैं। जो भी उनका एक यहाँ पर एक हमें नज़र आ रहा था ना एम्परर के साथ कंट्रोल इशू या कुछ भी, क्योंकि इंसान आपको खोना नहीं चाहते। मैंने डेक को आधा किया तो हमें फाइव ऑफ पेंटिकल्स नज़र आया, विच इज़ अमेजिंग, क्योंकि यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स है। फाइव फाइव किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो, इसका मतलब ये है कि ये इंसान आपको कभी भी नहीं खोना चाहते हैं, never ever. They really feel कि आपके होने से उनकी ज़िंदगी में फॉर्चून um, है, आप उनके लिए गुड लक हैं, उनका लकी चार्म है। आप जब साथ नहीं होंगे तो ज़िंदगी में कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल अ, अधूरे होंगे वो, उनको ऐसा लगता है, उनको कुछ नहीं चाहिए है। आई आई रियली फील कि ये इंसान मटेरियलिस्टिक नहीं है। I do feel कि ऑब्वियसली इंसान को जीने के लिए मेहनत भी करनी होती है, ज़ाहिर है हर चीज़ करनी पड़ती है, ये ज़रूरी है जब तक कि हम अर्थ पर हैं। बट आई रियली फील कि आपके पर्सन एक ऐसे इंसान हैं कि जिनको दुनिया की और चीज़ों की लालच नहीं है, और आप भी ऐसे ही इंसान हैं, बड़े ही स्पिरिचुअल हैं आप दोनों।
सो I feel के दे रियली फील कि आप उन्हें चाहिए हैं हमेशा, हर मोड़ पर आप उन्हें चाहिए हैं। सो, आपको नहीं खो सकते, आपका लॉस नहीं वो सहना चाहते, ना बर्दाश्त करना चाहते हैं। दे रियली लव यू और वो बहुत जल्द आपसे कम्युनिकेट करने वाले हैं, अगर कम्युनिकेशन नहीं चल रही है with the knight of swords. So बाकियों के लिए जिनकी शादी हुई हुई है, अगर अभी तक उन्होंने आपको मनाया नहीं है, बहुत जल्द वो आपको मना लेंगे। चीज़ें अच्छी होने वाली हैं आप लोगों के कनेक्शन में। सो, अब हम कुछ ऑरिकल्स देख लेते हैं, कुछ ऑरिकल्स देख लेते हैं आपके लिए। आपके पर्सन की फीलिंग्स, ट्रू फीलिंग्स क्या हैं, उनकी ट्रू फीलिंग्स, उनकी ट्रू फीलिंग्स, उनकी ट्रू फीलिंग्स, उनकी ट्रू फीलिंग्स। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। We have heart to heart conversations. आपसे बात करना चाहते हैं, दिल का बोझ हल्का करना चाहते हैं। One more card. Oh my God, pay attention to the red flags. Bottom पर हमें नज़र आ रहा है। सो दे रियली फील कि अगर आपको खो देंगे तो ज़िंदगी बिल्कुल वीरान हो जाएगी। फ्लर्ट। सो दिल का बोझ हल्का करना चाहते हैं, लाइट हार्टेड एनर्जी एक्सटेंड करना चाहते हैं। I really feel कि आप बहुत ज़्यादा जॉय, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन लेकर आते हैं उनकी ज़िंदगी में और वही एनर्जी वो आपसे चाहते हैं। मिस कर रहे हैं आपकी उस लाइट हार्टेड एनर्जी को और आपसे दिल की बातें करना चाहते हैं। This is true love and new love. So ये कनेक्शन रिन्यू करना चाहते हैं बेसिकली आपके person. They truly truly love you. ये उनकी ट्रू फीलिंग्स हैं कि वो आपसे सच्चे दिल से प्यार करते हैं। और अगर आप इस रीडिंग को अभी तक देख रहे हैं और इससे रेजोनेट आपने किया है, I really feel कि आप बड़े लकी हैं एंड ऑब्वियसली आपके पर्सन भी बहुत लकी हैं, because this is a very divine connection and this is true love. So ये इंसान ट्रूली आपसे प्यार करते हैं और एक नया स्टार्ट चाहते हैं। एस ऑफ पेंटिकल्स, आपके साथ नया स्टार्ट चाहते हैं ये इंसान। आपके लिए क्या एडवाइस है ये देखते हैं। So this person truly loves you, ये हमें पता चल गया है। उनकी ट्रू ट्रू फीलिंग्स, वो अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। They really want to connect. अगर आप शादीशुदा हैं, आपको वो बताना चाहते हैं कि वो कितना आपको हर दिन अप्रिशिएट करते हैं। मे बी अप्रिसिएशन की यहाँ पर कमी थी तो वो आपको अप्रिशिएट करना चाहते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में हैं, वो लकी हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में हैं। And loving space, I can not learn Other people's lessons for them. They must get there themselves at their own time. I can simply hold loving space for them as they go through their journey. This is very amazing basically, क्योंकि इस लवर्स कार्ड को देखते हुए मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर आपके पर्सन अकेले हैं, यहाँ पर आप अकेले हैं। जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं होती, आपको पता है। तो आप दोनों का ये टाइम सेपरेशन का ज़रूरी था ताकि यूनियन में आने से पहले आप लोग चीज़ें लर्न करें और आप उनको एक लविंग स्पेस दें। इस कार्ड के ऊपर यही लिखा हुआ है क्योंकि आप लोगों के लिए उनके लेसन्स लर्न नहीं कर सकते हैं। सो उनको अपना लेसन खुद ही लर्न करना होगा और इस सारी सिचुएशन में आप सिर्फ उनको एक लविंग स्पेस दें जिसमें आप उनको हीलिंग एनर्जी भेजें और ख़ुद भी लर्न करें और ग्रो करें और उन्हें भी करने दें और फिर आप दोनों यूनियन में आएंगे। सो ये आपके लिए बहुत ही प्यारा मैसेज आया है और आपकी रीडिंग से बिल्कुल मैच कर रहा है जो मैं आपको मैसेज पहले दे रही थी। सो जो लोग सेपरेशन में हैं, इवन जो लोग शादीशुदा हैं और एक ही घर में रहते हैं, उनके लिए भी ये मैसेज है कि अपने पार्टनर को स्पेस दें, उनको ताना ना दें, उनको टॉन्टिंग ना करें, चलते फिरते खामोश रहें, उनको लर्न करने दें, उनकी मिस्टेक वो खुद लर्न कर लेंगे। आप ग्रो करें, आप खामोश रहें, दिन भर की चीज़ें करें जो आपको करनी होती हैं, बच्चों को स्कूल भेजें, सारे दिन भर जो भी काम आपने घर में करने होते हैं अपना भी ख्याल रखें, तो चीज़ें नॉर्मल होंगी, ठीक होंगी। और दिस इज़ ट्रू लव, ये याद रखें कि ये ट्रू कनेक्शन है। सो ये आपके लिए मैसेज आया है। अब हम चैनल्ड मैसेजेस देखेंगे आपके पर्सन की तरफ से और ज़्यादा मैसेजेस नहीं लेंगे, सिर्फ फोर मैसेजेस। सो हमारे पास आया है this connection is intense. So ये कनेक्शन इंटेंस है। We have this no, so maybe now is not the right time. अभी आपके पर्सन कम्प्लीटली रेडी नहीं है क्योंकि कुछ लोग अभी प्रोसेस में हैं लर्निंग के और कुछ लोग बस लर्न करने ही वाले हैं और आप लोग यूनियन में आ जाएंगे। So now is not the right time basically I am hearing. I am ready to fix everything. देखा आपने, कुछ के लिए अभी वो पहुँचे नहीं हैं रियलाइजेशन तक, बट कुछ पहुँच चुके हैं और वो कह रहे हैं कि वो रेडी हैं सब कुछ फिक्स करने के लिए। और जो कलेक्टिव के लिए मैसेज आ रहा है वो ये है कि ये इंसान डेफिनेटली इस कनेक्शन को फिक्स करना चाहते हैं। And then there are so many obstacles. Bottom पर है I don't deserve you. So they really feel कि वो आपको डिज़र्व नहीं करते हैं। समटाइम्स उनको ऐसा फील होता है क्योंकि उन्हें अपने ऊपर गुस्सा आता है, मे बी उनके गुस्से की वजह से चीज़ें ख़राब होती हैं। There are so many obstacles. So मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग शादीशुदा हैं वहाँ पर फैमिलीज़ जो हैं वो आप लोगों के दरमियान एक ऑब्स्टिकल हैं। फैमिलीज़ आपको गलत बातें समझा रही हैं। समटाइम्स ऐसा होता है कि और लोग जो हैं वो इंटरफेयर जब करते हैं तो वो गलत चीज़ें गाइड करते हैं और फिर और ज़्यादा रिलेशनशिप्स ख़राब हो जाते हैं। तो ये हो सकता है, बाकी और भी ऑब्स्टिकल्स हो सकते हैं। मे बी Um, जिनकी शादी नहीं हुई है उनके लिए भी फैमिलीज़ इशू हो सकती हैं या कुछ और चीज़ें, फाइनेंसेस, बट, uh, हम उसकी डिटेल में नहीं जाते हैं। बट आपके पर्सन आपको ये बता रहे हैं कि ऑब्स्टिकल्स बहुत हैं अभी, बट चीज़ें ठीक हो जाएंगी, चाहे जितने मर्ज़ी ऑब्स्टिकल्स हों, वो इस कनेक्शन को फिक्स करने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं, because they truly want you. So इसमें कोई शक नहीं है। ये हैं उनकी true feelings आपके लिए। सो अब हम येस नो क्वेश्चन पर आपके आने लगे हैं। साथ लेटर्स और नंबर्स होंगे आपके लिए। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, house number, car number, let's see क्या आता है। सो शुरू करते हैं येस एंड नो से। So we have F G S N J K X N Q U Q Z Z P Z 11 11 11 11 8 8 V B 9 9 1 1 1 V R J. So no way आपका आंसर आया है और आप देखिए नो हमारे पास यहाँ पर भी आया। सो नो का मतलब होता है now is not the right time. I don't know आपने क्या क्वेश्चन किया है obviously. 9 V E S F 6 6 6 F and Y. So no आपका आंसर आया है और ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर 2 यानी कि येलो स्टोन सेलेक्ट किया है, ये आपकी रीडिंग है। आपके पर्सन की करंट true feelings आपके लिए क्या हैं ये हम जानेंगे।
सो, इस कार्ड में ओवरऑल मैसेज है आपका। Let's start. Know your worth, keep your standards high. Number 37 है। So I am hearing self sabotage. इसका मतलब ये है कि आपके पर्सन शायद इस कनेक्शन को ख़राब कर रहे हैं अपने फियर्स की वजह से, और मे बी उनकी बहुत ही ज़्यादा लो सेल्फ़ इस्टीम है और इसका रीज़न उनके पास्ट कनेक्शंस, ट्रॉमास, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं जिसकी वजह से उनको लगता है कि वो आपको डिज़र्व नहीं करते हैं और दे हर्ट यू बेसिकली। इस, इस फियर की वजह से, इस, इसकी वजह से वो आपको हर्ट करते आए हैं। और फिर आपके लिए भी सेल्फ लव का मैसेज आ रहा है, नो योर वर्थ, अपने स्टैंडर्ड्स को हाई रखें, लेस के लिए सेटल डाउन ना हो। सो आपके पर्सन ने मे बी किसी कॉम्प्लेक्स की वजह से, किसी पास्ट ट्रॉमा की वजह से आपको बहुत हर्ट किया और जानबूझकर नहीं किया। आई एम हेयरिंग के उनके पास्ट में जो भी चीज़ें थीं उनकी वजह से उनकी लो सेल्फ़ इस्टीम हो गई और उनको ऐसा लगता है कि वो लवेबल नहीं हैं, वो प्यार डिज़र्व नहीं करते, और फिर किसी ना किसी कॉम्प्लेक्स में भी चले गए ये इंसान और आपने उन्हें बहुत प्यार दिया but they pushed you away. आपको बड़ा अनवर्दी फील करवाया उन्होंने हमेशा। सो नो योर वर्थ, आपकी, आपके अंदर कोई कमी नहीं है, याद रखिएगा। लेट्स सी। सो आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं when it comes to their self esteem. उनको लगता है कि वो लवेबल नहीं है, हालांकि आपने उनको बहुत प्यार दिया। They still feel they are not lovable, उनसे कोई प्यार नहीं कर सकता है। सो लेट्स सी आपके पर्सन की फीलिंग्स, करंट ट्रू फीलिंग्स उनकी क्या हैं आपके लिए, their true feelings, true true feelings. We have justice and two of cups. So ये इंसान जानते हैं कि उन्होंने आपके साथ इनजस्टिस किया है और वो आपके साथ यूनियन चाहते हैं, अगर तो आप सेपरेशन में हैं। ज़रूरी नहीं कि आप लोग सेपरेशन में हो, बट लेट्स सी। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, उनकी ट्रू फीलिंग्स, उनकी करंट फीलिंग्स। बहुत सारे कार्ड्स आगे, बट यहाँ पर डेथ नज़र आया है। ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है यहाँ पर, या हो रही है transformation already. We have king of pentacles. Maybe आपके पर्सन कम्प्लीटली फोकस कर रहे हैं अपने फाइनेंशियल सिचुएशन, अपने वर्क, अपने बिजनेस पर, द वर्ल्ड। हो सकता है इस सिलसिले में वो ट्रैवल कर रहे हैं। आप में से कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, कुछ लोगों का हो सकता है कि इंटरनेट के थ्रू ये कनेक्शन बना। आई ऑल्सो फील कि आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि उनके पास अगर बहुत सारा पैसा होगा तो दुनिया उनके कदमों में होगी। आ, वो दुनिया में कुछ भी ख़रीद सकते हैं पैसे से अगर उनके पास बहुत सारा पैसा हो। ये लिमिटिंग बिलीफ उनका हो सकता है। फिर है हमारे पास five of cups. But then अगले ही सेकंड वो ये सोचते हैं कि नहीं, पैसा इंसान को फुलफ़िल नहीं कर सकता है। कुछ लोगों के लिए मे भी आपके पर्सन ने अपने पेरेंट्स में से किसी को खोया, किसी की डेथ हो गई और वो उनको बहुत ज़्यादा याद करते हैं और उस ट्रॉमा से वो अभी तक नहीं निकल पाए। We have the fool. आपके पर्सन के अंदर बहुत सारे फियर्स हैं। ये देखिए, this is so interesting, justice. So maybe वो हर चीज़ पैसे में तोलते हैं, या आपको ऐसा लगता है कि उनके कॉम्प्लेक्स वाली जो हम बात कर रहे थे ना, उसका रीज़न ये भी हो सकता है कि पैसों से रिलेटेड आपके पर्सन को कोई कॉम्प्लेक्स है। मे बी उनके पास्ट में पैसे की वजह से कोई उनको छोड़कर चला गया, चाहे वो मेल हो या फीमेल, और फिर उन्होंने सोचा कि वो बहुत पैसा कमाएंगे, बहुत पैसा बनाएंगे। मे बी आपके पर्सन ने बहुत पैसा बना भी लिया या वो बहुत इंडिपेंडेंट है, बट स्टिल उनकी ज़िंदगी में पीस नहीं है, क्योंकि अभी तक उनको ये रियलाइज़ नहीं हुआ कि पैसे से सुकून और मोहब्बत ये चीज़ें नहीं ख़रीदी जा सकती हैं। पैसा बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है, बट उससे ये सुकून नहीं ख़रीदा जा सकता है। मे बी ये चीज़ अब जाकर थोड़ी थोड़ी उनको रियलाइजेशन हो रही है। So we have six of cups. ये इंसान बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं आपको, पिक्चर्स देख रहे हैं आपकी, दे आर मिसिंग यू. और मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने बचपन को भी याद कर रहे हैं ये इंसान। ये हम नहीं लेंगे, बहुत सारे आ गए। We have nine of wands. Okay, ये इंसान, इनको रिग्रेट है, उनकी ट्रू फीलिंग्स, उन्हें रिग्रेट है। क्या था ये कार्ड वैसे, ये देख लेते हैं। Wish fulfilment, two of wands and then seven of cups. ये इंसान आपके ऊपर गिव अप नहीं करना चाहते, बट उनको रिस्क लग रहा है आपसे बात करना, आपकी तरफ आना उनको एक रिस्क लग रहा है। फॉर what ever रीज़न उनको ऐसा लग रहा है कि आपकी तरफ आना उनके लिए बहुत चैलेंजिंग है। वो चूज़ आप ही को करेंगे, करना चाहते हैं, बट उन्हें रिस्क लग रहा है, उन्हें डर लग रहा है क्योंकि वो रिजेक्ट नहीं होना चाहते, क्योंकि मे बी उन्होंने बहुत ज़्यादा आपके साथ इनजस्टिस किया और अब उनको लगता है कि टेबल्स टर्न हो चुके हैं। उनको लग रहा है कि अब वो आपको अगर परस्यू करेंगे तो आप उन्हें धुतकार देंगे, आप उनसे बात नहीं करेंगे, और वो इसीलिए डर रहे हैं और वो ये सोच रहे हैं कि अब उनको उनका कारमा मिलने वाला है, वो अपने कार्म, कारमा से बहुत डरे हुए हैं। इंटरेस्टिंग मैसेजेस। बॉटम पर हमारे पास है टू ऑफ पेंटिकल्स। बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म का टू ऑफ पेंटिकल्स है, जिसमें हमें कप भी नज़र आ रहा है, एक सोर्ड भी नज़र आ रही है, वॉन्ड भी नज़र आ रहा है।
राइट? तो सिर्फ टू पेंटिकल्स ही नहीं है, इसमें बहुत कुछ है। और बेसिकली आई फील कि आपके पर्सन कुछ भी लाइफ में बैलेंस कर नहीं पा रहे हैं, बैलेंस करना चाहते हैं, यानी उनका वर्क, उनकी लव लाइफ, राइट, उनके पैशंस, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, सारी चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हैं ये इंसान। एक वक्त में बहुत ज़्यादा आप कह लो कि मुश्किल हो रहा है उनके लिए हार्मनी क्रिएट करना, क्योंकि एक चीज़ को जब वो बैलेंस करते हैं तो दूसरी चीज़ें निगलेक्ट होती हैं। अगर यहाँ पर पेंटिकल को हटाकर कप आ जाए तो फिर पेंटिकल, बाकी चीज़ें इम्बैलेंस हो जाएंगी। तो बहुत डिफ़िकल्ट पोजीशन में है ये इंसान। ओ गॉड, ये देखिए नाइन ऑफ सोर्ड्स, यही बात तो मैं कर रही हूँ। ये इंसान बहुत ही डिफ़िकल्ट पोजीशन में है। नंबर टू किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। और यहाँ पर कौन से नंबर्स हैं? Seven, number nine, number six. तो नंबर नाइन ये भी है और ये भी है। So number eleven, so ace of pentacles. ये इंसान आपको फ्रेश न्यू स्टार्ट ऑफर करना चाहते हैं, but they don't know with the moon. आप उनके लिए एक मिस्ट्री हैं, उनको नहीं पता कि आप कहाँ पर स्टैंड करते हैं विद द मून एनर्जी। वो आपको ऑफ़र करना चाहते हैं एक न्यू स्टार्ट, बट बहुत परेशान हैं, उनकी थॉट्स खा रही हैं उन्हें, उनके पास्ट एक्शंस आई फील उनको हॉन्ट कर रहे हैं, लाइक लिटरली उनको हॉन्ट कर रहे हैं उनके पास्ट एक्शंस, और वो डरे हुए हैं अपने कार्मा से। ये उनकी ट्रू फीलिंग्स हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि उनका कार्मा शुरू हो चुका है, उल्टी गिनती जिसे कहते हैं, उल्टी गिनती शुरू हो गई है उनकी। उनको बहुत ज़्यादा इस वक्त डर लगा हुआ है। एंड दे मिस यू। और ये चीज़ें क्यों हो रही हैं? बिकॉज उन्होंने आपको बहुत हर्ट किया है, मुझे ऐसा लग रहा है। हालांकि हमारे पास यहाँ पर हर्ट वाले कार्ड्स नहीं हैं, आपके पर्सन की फीलिंग्स हैं, बट आई जस्ट फील कि ये इन्होंने आपको बहुत हर्ट किया है और इसीलिए उनको हॉन्ट कर रही हैं अब वो सारी चीज़ें कि अब क्या होगा। यहाँ पर लीब्रा है, टॉरस है, कैप्रिकॉर्न है, Pisces, Aquarius, Cancer, the fool मेरे लिए सैजिटेरियस कार्ड है। तो ये स्टार साइंस हैं यहाँ पर। सो इसमें से कोई आपका या आपके पर्सन का हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। आपने एनर्जी पे ज़्यादा फोकस करना है। सो आई रियली फील कि आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ये महसूस हो रहा है कि जो चीज़ें उन्होंने आपके ऊपर प्रोजेक्ट की, जिस तरह से उन्होंने आपको हर्ट किया अपने कॉम्प्लेक्सेस की वजह से, अब उसकी सज़ा उन्हें मिलेगी, बिकॉज आप नहीं हैं उनकी ज़िंदगी में। आई रियली फील कि आप नहीं हैं इस वक्त उनकी ज़िंदगी में। मुझे हर जगह आपके पर्सन अकेले नज़र आ रहे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा उनके फ्रेंड्स भी उनके करीब नज़र नहीं आ रहे, उनकी फैमिली भी नहीं, मे बी आपके पर्सन के माँ बाप गुज़र चुके हैं। ये देखिए चैरिट चैरियट नज़र आया हमें। सो, ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं। बहुत सारे रास्ते हैं, उनको समझ नहीं आ रहा कि किस डायरेक्शन में वो जाएं, बट ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं। सो मे बी आपके पर्सन के पेरेंट्स में से किसी की डेथ हो गई, क्योंकि हमें ये इस इमेज में ऐसा लग रहा है। uh, तो ये इंसान बिल्कुल अकेले हैं, बिना फैमिली के रहते हैं और आप उनकी फैमिली बन गए थे। बहुत ज़्यादा आपकी कमी उनको महसूस हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं ये इंसान विद द सिक्स ऑफ कप्स। और फिर अपनी फैमिली को भी याद करते हैं साथ साथ, क्योंकि वो बिल्कुल अलोन है अब, तो उन्हें याद आती है आपकी। सो आई फील कि ये इंसान आपसे अभी भी प्यार करते हैं, बट उनके अंदर इतनी करेज नहीं है कि वो आपके सामने आ जाएं। उन्होंने गिव अप नहीं किया आपके ऊपर, बट वो कुछ आपके लिए एक्शन भी नहीं ले रहे हैं। उन्होंने आपके ऊपर गिव अप नहीं किया, बट ये इंसान परेशान है, अंदर ही अंदर चीज़ें उन्हें हॉन्ट कर रही हैं, उन्हें उनकी थॉट्स खा रही हैं, लेकिन ये इंसान कोई एक्शन भी नहीं ले रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बस उसी एनर्जी में हैं। फॉरगिविंग एंड लर्निंग हमें नज़र आ रहा है, विच मीन्स ये इंसान आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। लेट्स सी मोर उनकी ट्रू फीलिंग्स क्या हैं। सो, वो अपने आप को अपने काम में मसरूफ़ रखने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो आपको याद ना करें, बट फिर भी वो आपको याद कर रहे हैं। They are missing you. वो आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहते हैं, बट वो इस हवाले से कोई एक्शन नहीं ले रहे, कुछ भी नहीं कर रहे हैं। सो आई फील कि अभी आपके पर्सन उस ब्रेकिंग पॉइंट पर नहीं पहुंचे हैं जहां पर वो कोई एक्शन लें। कुछ लोग होते हैं कि वो बहुत यूज्ड टू होते हैं तकलीफ़ सहने के। बड़ा इंटरेस्टिंग मैसेज है कि मतलब तकलीफ़ सहते रहेंगे सहते रहेंगे, एक्शन नहीं लेंगे, कुछ करेंगे नहीं, किसी को बताएंगे नहीं, दिखाएंगे नहीं, बस सहते रहेंगे और अपनी लाइफ को मिजरेबल होता देखते रहेंगे देखते रहेंगे। इस वक्त आपके पर्सन उस स्टेट में हैं कि जहाँ पर वो चूज़ भी आपको करते हैं, प्यार भी आपसे करते हैं, याद भी आपको इंतहा से कर रहे हैं, गिव अप भी नहीं कर रहे हैं आपके ऊपर, बट आपके लिए कुछ कर भी नहीं रहे हैं। सो इस तरह की एनर्जी में हैं। मानते भी हैं कि आपके साथ इनजस्टिस किया है, लेकिन आपको कुछ नहीं दिखा रहे, ना आपकी तरफ आ रहे हैं और कोई एक्शन लेने का नहीं सोच रहे। स्टिल बहुत कंफ्यूज्ड हैं एक्शन के बारे में। उनकी true feelings spirit we have getting to know each other. As you reveal your innermost selves to each other, your bond deepens.
And we have make the effort. Great love is worth taking the steps you are guided to take. So you are guided to take. I feel कि इस वक्त यूनिवर्स की तरफ से उनको साइंस मिल रहे हैं, सिंक्रोनिसिटीज़, उनके एंजल्स, उनके स्पिरिट गाइड्स आपकी तरफ उनको गाइड कर रहे हैं कि उन, उनको डायरेक्शन दिखा रहे हैं कि इस डायरेक्शन में जाओ, do this, go for it. लेकिन वो अभी तक अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं। Pay attention to the red flags. अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, उनके साइंस भी उनको नज़र आ रहे हैं। <clears throat> Very interesting message. Pay attention to the red flags. We have children. So basically ये इंसान इमोशनली इमेच्योर हैं, चाइल्डिश बिहेव कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। चिल्ड्रन uh, इन्वॉल्व भी हो सकते हैं अगर आप अपने हस्बैंड वाइफ के लिए देख रहे हैं, चिल्ड्रन इन्वॉल्व हो सकते हैं। Excuse me. Okay, so bottom पर क्या नज़र आ रहा है? Flirt. So they really want to be with you. आपके साथ वो अपने सारे गम भूल जाते हैं। They know कि उन्हें आपके साथ होना चाहिए इस वक्त। वो एफर्ट भी करना चाहते हैं, आपसे दिल की बातें भी करना चाहते हैं, उन्हें साइंस भी नज़र आ रहे हैं, फिर उन्हें कॉन्सिक्वेंसेस भी फील हो रहे हैं कि अगर आप नहीं होंगे तो कितनी मिजरेबल है लाइफ आपके बिना, बट वो कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। ओके, I feel कि हमें देखना चाहिए कि क्या वो कोई एक्शन लेंगे या नहीं, क्योंकि वो कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, हालांकि उन्हें साइंस मिल रहे हैं, हर चीज़ नज़र आ रही है। Let's see कि अगले दो तीन हफ्तों में ये इंसान कोई एक्शन लेंगे या नहीं। स्पिरिट डिवाइन मैसेज दीजिएगा, कोई एक्शन लेंगे या नहीं अगले दो तीन महीनों में, दो तीन हफ्तों में वो कोई एक्शन लेंगे या नहीं टू थ्री वीक्स में। स्पिरिट, ओके, दो कार्ड्स हमारे लिए काफ़ी होंगे। We have Knight of Pentacles and Ace of Wands. Yes, communication होगी। This is so interesting. ये इंसान स्लो है, स्पिरिट का ये कहना है। लर्न करने में, आगे बढ़ने में स्लो हैं, बट ये इंसान एक स्टेबल ऑफर के साथ आपकी तरफ आएंगे। This is so amazing. तो इसीलिए उनको थोड़ी सी देर हो रही है आने में, लेकिन देर से आएंगे, लेकिन स्टेबिलिटी के साथ और पूरी सच्चाई के साथ आएंगे। This is a very nice message. शुक्र है कि हमने ये चेक कर लिया। सो I feel के पैशन के साथ, न्यू आइडियाज़ के साथ, पॉजिटिविटी के साथ ये इंसान आएंगे। सो, अभी अगर वो नहीं आ रहे हैं, डिले है, कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, स्पिरिट का ये कहना है कि ये अच्छी बात है कि वो अभी नहीं आ रहे हैं, बिकॉज मे बी उनको अभी काफ़ी कुछ लर्न करने की ज़रूरत है। जितना टाइम वो आपसे दूर रहेंगे उतनी ज़्यादा उनमें तड़प बढ़ेगी आपके लिए, उतना ज़्यादा वो लर्न करेंगे और फिर उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग विल के साथ वो आपके पास वापस आएंगे। और uh, जब वो आपके पास वापस आएंगे तो बहुत ही जेन्युइन इंटेंशंस के साथ आएंगे, बहुत ही श्योरिटी के साथ आएंगे, क्योंकि अभी तो वो बस एक एक लिम्बो में आप कह लें कि हैं ख़ुद से या कंफ्यूजन में हैं। आपकी याद आ भी रही है, सब कुछ जानते भी हैं, एक्शन नहीं ले रहे हैं क्योंकि विल और मोटिवेशन नहीं है। तो जब वो 110% श्योर हो जाएंगे तो वो आपको अप्रोच करेंगे और डेफिनेटली करेंगे अगले टू थ्री वीक्स में। सो बॉटम पर हमारे पास है page of wands. Wow, so I really feel के आ, कुछ ना कुछ उनको ऐसा नज़र आएगा टू थ्री वीक्स में, कुछ ऐसा होगा उनके इर्द गिर्द या उनकी लाइफ में जो उन्हें एकदम से इंस्पायर करेगा कि वो आपसे कनेक्ट करें। ये कार्ड भी हम यहाँ पर रख लेते हैं। ओ my God, हम तीन हफ्तों की बात करें और यहाँ पर थ्री ऑफ वॉन्ड्स आ गया है। और ये पेशेंस का और वेटिंग का कार्ड भी है, और जैसे आप वेट कर रहे हैं और कोई आ रहा है, सो कहीं ना कहीं आपकी इंटुइशन भी आपसे कहती है कि वो इंसान आएंगे आपके पास वापस, मे बी देर से आएंगे लेकिन आएंगे, और जब आएंगे तो 110% श्योरिटी के साथ आएंगे। This is such a nice message. इतने समय में आपको क्या करना चाहिए ये देखते हैं। आपके लिए क्या मैसेज है? स्पिरिट डिवाइन मैसेज। एक कार्ड हमें चाहिए मेरे व्यूअर के लिए। ओके, बैलेंस, और बैलेंस का ही तो सारा यहाँ पर मसला है। ये इंसान भी बैलेंस लाना चाहते हैं, दे जस्ट don't know कैसे लाएं, कहाँ से शुरू करें, क्या करें, किस चीज़ पर फोकस रखें। So I surround myself with people I love and enjoy my time with them, but I also take time to nurture my relationship with myself. I have found a healthy balance between being with friends and having self-care time. So आपको भी बैलेंस लाने की ज़रूरत है अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ जो आपको लव्ड फील करवाते हैं उनके साथ टाइम स्पेंड करें उतने में, वैसे भी किया करें, अपने अपने आप को भी नर्चर करें, अपने आप को भी टाइम दें। ये मैसेज भी आ रहा है। सो जब तक आपके पर्सन नहीं आ रहे हैं, सेल्फ केयर पर फोकस करें और उन लोगों के साथ रहें जो आपको प्यार देते हैं। ये बहुत प्यारा मैसेज आया है। तो आप भी बैलेंस लाएं अपनी ज़िंदगी में, वो भी लाएंगे और फिर आप लोगों का यूनियन हो जाएगा। सो कुछ मैसेजेस, चैनल्ड मैसेजेस आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए। ओके, एक कार्ड आ गया है, there are too many obstacles. So अभी बहुत से ऑब्स्टिकल्स हैं, वो आपसे कह रहे हैं I am ready to fix everything. This is so amazing. ये दोनों कार्ड्स ग्रुप वन के लिए भी आए थे और मुझे इस पाइल की थोड़ी थोड़ी सिमिलैरिटी ग्रुप वन से थोड़ी थोड़ी लगती है। आप चाहें तो चेक कर लीजिएगा। हो सकता है ग्रुप वन और टू में आप कंफ्यूज थे कि मैं कौन सा लूँ और कौन सा। Oh my God, I love you. So this person loves you.
One more card spirit, one more card, channeled message. दो आ गए हैं हमारे पास। So we have I am a wounded warrior. Yes, nine of wands है हमारे पास। ये ये वुंडेड वॉरियर का कार्ड है। लाइफ ने उन्हें बड़ा टेस्ट किया है। सो ओल्ड वुंड्स थे उनके जिसको वो हील कर रहे हैं। And you are my soulmate, आप उनके सोलमेट हैं। And they love you. Bottom पर है I wish you were here. So they really wish कि आप अभी उनके साथ होते, उनके पास होते। सो ये हैं आपके पर्सन की true feelings. अब हम आपके लिए येस नो करेंगे, साथ लेटर्स और नंबर्स। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम आ सकता है, life path number, house number, car number. Let's start with yes and no. So हमारे पास आ गया है H D nine nine W D Q K G J I I zero eleven eleven S P E A K J F Q E C Q G A H Y and C. So ये हैं आपके लेटर्स और नंबर्स। देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आप लोगों की रीडिंग थी। सो आंसर आपका येस आ चुका है। सो आई रियली होप कि ये वीडियो, ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रही। अगर रही तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक ज़रूर दीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कर लीजिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि ये ब्लू स्टोन सेलेक्ट किया है, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट true feelings आपके लिए क्या हैं, ट्रू ट्रूली वो आपके लिए कैसा फील करते हैं। इस कार्ड में आपका ओवरऑल मैसेज है। So let's find out.
So we have just for fun, don't take life too seriously. इसका नंबर 43 है जो कि 7 बनता है। सो हो सकता है कि नंबर 7 आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो। सो आई फील लाइक कि आपको महसूस हो रहा है कि ये इंसान सीरियस नहीं थे आपको लेकर, या वो सीरियसली लेते नहीं थे कभी भी आपकी बात को, या अगर आप लोग साथ हैं तो आपको लगता है कि वो सीरियसली नहीं लेते हैं और वो सिर्फ फ़न कर रहे थे आपके साथ, वो रियल नहीं थे आपके साथ। सो ये बड़ा हार्ट ब्रेकिंग है आपके लिए। बट आई ऑल्सो फील कि आपके लिए ये मैसेज आ रहा है कि चीज़ों को थोड़ा सा लाइट लें, ज़िंदगी में हर चीज़ को दिल पर मत लगाएं। इस तरह तो आपके लिए जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर आप हर बात को दिल पर लगा लेंगे। So don't take life too seriously. 111 हो रहे थे वीडियो में जब मैंने ये कहा, साइन हो सकता है आपके लिए। सो, देखते हैं कि आपके जो पर्सन हैं इनकी ट्रू फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो मे बी वो आपसे ये कहते थे कि आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, आपको इतना सेंसिटिव नहीं होना चाहिए, आपकी फीलिंग्स को ऐसे आ, कहते थे कि ये तो इनवैलिड हैं। So ace of pentacles and wheel of fortune, कुछ लोगों के लिए कोई ज़िंदगी का नया स्टार्ट होने वाला है आपके, आपकी तरफ। You know luck is on your side with the wheel of fortune and ace of pentacles, कोई नई अपॉर्चुनिटी ज़िंदगी में, कोई बेहतरी आपकी आने वाली है। देखते हैं आपके पर्सन की करंट ट्रू फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, उनकी true feelings and current feelings. So bottom पर एस ऑफ वॉन्ड्स नज़र आ रहा है, विच मीन्स कि कोई नया आइडिया, कोई स्पार्क, कोई मोटिवेशन ये इंसान फील कर रहे हैं इस कनेक्शन के लिए और आपके लिए। मे बी इंसान फिर से एक नया स्टार्ट चाहते हैं आपके साथ, फिर से सीड्स प्लांट करना चाहते हैं। आई रियली फील के इंस्पायर्ड फील कर रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा उनकी true current feelings. Okay, we have eight of wands, so बड़ा क्लियर मैसेज आ गया। इंस्पिरेशन फील कर रहे हैं आपके पर्सन, आपकी तरफ आना चाहते हैं with eight of wands. Communication आ रही है कुछ लोगों के लिए। जो लोग साथ हैं उनके लिए आई फील के प्रोग्रेस करने वाला है connection. We have nine of wands, काफ़ी ज़्यादा फायर एनर्जी है। We have king of swords. I feel के इस दफ़ा क्लैरिटी के साथ और सच्चाई के साथ आएंगे वो, इसलिए किंग ऑफ सोर्ड्स आया है। We have page of pentacles, उन्होंने अपने ऊपर वर्क किया है, उन्होंने I feel के कुछ सीखा है, लर्न किया। आप देखें कि काफ़ी सारी बुक्स में भी आपके पर्सन को बुक रीडिंग का बहुत शौक़ है। सोने से पहले कोई अच्छी बुक पढ़ने के बाद वो सोते हैं, या आपको भी रीडिंग का शौक़ है या नॉलेज लेने का। सो I feel कि उन्होंने कुछ लर्न किया है, उन्होंने कुछ वर्क किया है अपने ऊपर और वो आपको बताना चाहते हैं आकर आपके पास कि मैंने ये सीखा है। This is beautiful, the sun, such a beautiful sun card. आपके पर्सन आ रहे हैं बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, किसी भी लम्हे उनकी कॉल, उनका टेक्स्ट आ सकता है। सो, फिर है queen of wands, you are looking good, glow up नज़र आ रहा है कुछ लोगों का। Three of pentacles, so collaboration, reconciliation चाहते हैं ये इंसान। उनकी ट्रू फीलिंग्स, उनकी ट्रू फीलिंग्स, मे बी आपने ये सोचा कि आप उनसे बात नहीं करेंगे, आप उनकी ज़िंदगी में नहीं जाएंगे, आप उन्हें चेज़ नहीं करेंगे जब तक कि वो ठीक नहीं हो जाते। अभी मैंने ये बोला भी नहीं था तो आप देखें क्या कार्ड आया है, the devil and the empress. So I feel कि आपने ये सोचा कि आप उनसे दूर रहेंगे जब तक कि वो लर्न नहीं करते कि उनके क्या अंदाज़ हैं, क्या चीज़ें हैं जो उनको चेंज करनी चाहिए। मे बी कुछ बैड बिहेवियर, एडिक्शंस, डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। सो बॉटम पर हमारे पास है द मैजिशियन। हो सकता है कि ये चेंज आपने मैनिफेस्ट किया है, आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि आप क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल। I do feel कि आप एक बहुत ही खूबसूरत एनर्जी में हैं और इसी वजह से ये इंसान आपकी तरफ एक पुल महसूस कर रहे हैं, बड़ा ही स्ट्रॉन्ग, बहुत ही strong. So five of cups है, विच मीन्स कि आपके पर्सन को बहुत सा रिग्रेट भी है, बहुत सा गिल्ट है when it comes to this connection. आपके पर्सन को पछतावा ये है कि मैंने इस क्वीन ऑफ वॉन्ड्स को कैसे जाने दिया, मैंने, ओ वाओ ये तो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, ओ माय गॉड मुझे इस इंसान की ये साइड क्यों नज़र नहीं आई, मैंने इसको फॉर ग्रांटेड क्यों लिया। सडनली आप एकदम उनके लिए आपकी एनर्जी आपने चेंज की है तो आपको वो बिल्कुल ही एक डिफरेंट लाइट में देखना शुरू हो गए हैं, या उस लाइट में कि जब शुरुआत में आपको देखा करते थे, जब कनेक्शन शुरू हुआ था। बट I feel के जब कनेक्शन शुरू हुआ था उससे भी ज़्यादा बेहतर एनर्जी में आप आज हैं, क्योंकि आपने कुछ और भी ज़्यादा लर्न किया है। um, तो ये इंसान देख रहे हैं कि आप बहुत ग्रो कर रहे हैं लाइफ में, और अगर आप किसी ना किसी तरह उनको नज़र आते हैं सोशल मीडिया के थ्रू, या कुछ अगर काम आप ऐसा करते हैं कि आप पब्लिक आई में हैं, कोई सोशल मीडिया अपीयरेंस है आपकी, वो देखते हैं आपको और वो हैरान हैं, मतलब उन्होंने कुछ और ही सोच रखा था लेकिन वो नहीं हो रहा, और जो हो रहा है वो बहुत ही बेहतर है।
और यही चीज़ उन्हें आपकी तरफ बहुत ज़्यादा खींच रही है। सो बेसिकली आप अपने ऑथेंटिक ट्रूथ में खड़े हैं अब with the Queen of Wands, the Empress. आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं, आप लाइफ में ग्रो कर रहे हैं, आपको अपनी वर्थ का पता है। सो आई रियली फील कि आपके पर्सन की तरफ से आपको ट्रूथ की डिमांड थी हमेशा से, ऑथेंटिसिटी चाहिए थी आपको हमेशा। आपको कभी उनसे कोई लालच नहीं रहा, आपको सिर्फ ये था कि देखो अगर तुम्हारे अंदर कुछ नेगेटिव है भी तो मुझे सच बताओ, और वो कभी एडमिट नहीं करते थे सच्चाई आपके सामने। तो मुझे ऐसा लगता है कि बेसिकली जो सबसे बड़ी चीज़ उन्होंने लर्न की है वो ये की है कि मुझे इस इंसान के साथ सच बोलना होगा, मुझे इस इंसान के सामने कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं, बिकॉज़ ये इंसान जज नहीं करने वाला मुझे, यानी आप, वो मुझे जज नहीं करेगी, वो समझेगी मुझे, ये इंस-, ये इंसान मुझे अंडरस्टैंड करेगा। सो बेसिकली आपको दुख इस बात का है कि उन्होंने आप पर इतना ट्रस्ट नहीं किया कि वो आपको सच्चाई बताते। हम कभी सच इसीलिए नहीं बोलते क्योंकि हम सामने वाले पर ट्रस्ट नहीं कर रहे होते हैं। तो इस चीज़ ने आपको हर्ट किया एंड देन उन्होंने आप अपने बारे में छुपाई आपसे चीज़ें। मे बी उनको कोई एडिक्शन थी और उन्होंने रिलेशनशिप के शुरुआत में आपसे छुपाई क्योंकि वो आपको जाने नहीं देना चाहते थे, राइट? और जब आप उनसे प्यार करने लग गए, डीपली इन्वॉल्व हो गए, तब जाकर आपको कुछ चीज़ें या तो आपने खुद से फिगर आउट की या उन्होंने आपको तब जाकर बताया ताकि फीलिंग्स डेवलप हो जाएं और आप उनकी ज़िंदगी से जा ना सकें। कुछ ऐसा हुआ। सो आई डू फील कि काफ़ी कुछ जानने के बाद भी आप उनके साथ चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे। आपने कोशिश की, बार बार कोशिश की कनेक्शन को चलाने की, बट कुछ चीज़ें वर्क नहीं कर रही थी फिर भी, और फिर आपको उनकी ज़िंदगी से जाना पड़ा। अगर आप नहीं भी गए हैं, जो लोग साथ में हैं, आई जस्ट फील कि आपने उनके ऊपर ज़्यादा फोकस करना छोड़ दिया है, आपने उनसे वक्त मांगना छोड़ दिया है, आपने उनसे कंप्लेन करना छोड़ दिया और आप अपने ऊपर फोकस करें तो ये चीज़ उनको बड़ा बॉदर कर रही है कि आप चेंज हो गए हैं, बदल गए हैं। सो, आपके पर्सन ट्रूली ऐसा फील करते हैं कि उनकी हैप्पीनेस आपके साथ है, ज़िंदगी में मोटिवेशन आपके साथ है, वरना वो बिल्कुल डार्कनेस में हैं। अगर आप नहीं होंगे, आपके होने की वजह से ही उन्होंने लर्न करना शुरू किया है, बेबी स्टेप्स लेना शुरू किए हैं लर्निंग की तरफ, ग्रोइंग की तरफ, स्पिरिचुअल ग्रोथ की तरफ उन्होंने स्टेप्स लेना शुरू किए हैं। बहुत मेजर ट्रांसफॉर्मेशन मुझे यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है, बट आई डू फील कि कुछ ना कुछ चेंज ज़रूर हो रहा है with the Page of Pentacles. At least उन्होंने कुछ बेबी स्टेप्स लेना शुरू कर दिए हैं ग्रोथ की तरफ, पॉजिटिविटी की तरफ, और सब आपकी वजह से हो रहा है। सो, आज के तीनों ही पाइल्स आपस में काफ़ी कनेक्टेड थे, बिकॉज आई डू फील कि कलेक्टिव ये एनर्जी है जो सारे पाइल्स में आ रही है, तो ये सारे ही पाइल्स आपस में कनेक्टेड हैं। आप पहले दो भी देख लीजिएगा अगर आपका दिल करेगा।
सो आई फील कि ये इंसान कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। एटलीस्ट वो ये ज़रूर सीख रहे हैं कि उन्हें सच बोलना चाहिए, उन्हें अपने ऑथेंटिक ट्रू सेल्फ में होना चाहिए। अगर उनके साथ कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है, तो उसके बारे में भी उनको सच बोलना चाहिए। अगर वो सिर्फ फ़न करने के लिए किसी की ज़िंदगी में जाना चाहते थे तो उनको बोलना चाहिए था कि वो सिर्फ फ़न करने के लिए हैं, वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है, वो कमिटमेंट के लिए नहीं है, वो शादी के लिए नहीं है। आई डू फील कि ये इंसान कमिटमेंट के लिए रेडी नहीं है, शादी के लिए रेडी नहीं है, सेटल डाउन होने के लिए रेडी नहीं है। और इस चीज़ ने ऑब्वियसली आप इसीलिए पीछे हुए बिकॉज आप एम्प्रेस हैं, you deserve love, commitment, maturity, और ये इंसान उसके लिए रेडी नहीं थे। आई रियली फील कि आपके पर्सन को कोई फियर ऑफ कमिटमेंट है, कमिट नहीं करना चाहते हैं वो अभी। एंड देन ऑब्वियसली आपने फिर ये कहा कि ये सिर्फ फ़न के लिए मेरी ज़िंदगी में थे और ये इंसान सिर्फ टाइम पास कर रहे थे और आपके साथ ट्रू नहीं थे। They do truly love you, but I feel कि कमिटमेंट से पता नहीं वो क्यों डरते हैं। मे बी अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस की वजह से, पेरेंट्स को देखा और लोगों को देखा, इस वजह से शायद, या पास्ट में वो किसी से दिलो जान से शादी करना चाहते थे और वो बीच राह में उनको छोड़कर चले गए। 11:22 हो रहे थे वीडियो में जब मैंने ये कहा। कॉन्फर्मेशन के मे बी ऐसा हुआ उनके साथ, इसलिए फिर उन्होंने सोचा कि वो कमिट नहीं करेंगे, वो शादी नहीं करेंगे, कुछ ऐसा। या पास्ट में उनकी डिवोर्स हो चुकी है एक दफ़ा, या फिर वो ऑलरेडी एक टॉक्सिक मैरिज में स्टक हैं, ये हो सकता है। ये बहुत स्पेसिफिक मैसेजेस हैं, ये सबके लिए नहीं होंगे, आपने परेशान नहीं होना। एंड स्टिल ये रीडिंग आप ही के लिए है। अगर एक दो मैसेजेस नहीं आपसे मैच हो रहे, स्टिल अगर आप बाकी मैसेजेस से आपने रिलेट किया है तो ये रीडिंग आप ही की है। सो आई जस्ट फील कि ये इंसान अभी भी कमिटमेंट के लिए, शादी के लिए रेडी नहीं है। लेट्स सी मोर, ये इंसान ट्रूली क्या फील करते हैं। एंड ऑब्वियसली फिर आपने उनसे अलहदगी कर ली होगी बिकॉज वो कमिटमेंट के लिए रेडी नहीं थे शादी के लिए। बट ये इंसान रिकन्सिलिएशन चाहते हैं आपके साथ, द मैजिशियन। सो अगर आपके ये हस्बैंड हैं या ये आपकी वाइफ हैं, आपको ऐसा फील होता है कि आपने मे बी इनसे शादी करके गलत डिसीजन लिया क्योंकि ये इंसान बहुत इमेच्योर हैं, शादी के बाद भी ये इंसान ज़िम्मेदारी नहीं लेते हैं, राइट? ऐसा आपको लगता होगा। बट कुछ चेंज हो रहा है, कुछ चेंज हो रहा है। ये इंसान, आप उनकी हैप्पीनेस हैं। ये देखिए, love yourself first, self love का मैसेज आ रहा है यहाँ पर, आपके लिए भी उनके लिए भी।
सोलमेट, तो ये आपके सोलमेट हैं जिनसे आप डील कर रहे हैं। सो मे बी आप उनकी ज़िंदगी में इसलिए भी आए कि ताकि वो लर्न करें, ग्रो करें, चेंज हों, पॉजिटिव चेंज लाएं अपनी ज़िंदगी में। ट्रस्ट, ओके, एक कार्ड और आ गया and this is separation. So आप लोग सेपरेशन में हैं, बट ट्रस्ट करें कि ये सेपरेशन जो है ये टेम्परेरी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ये चीज़ अब आपको बॉदर कर ही नहीं रही कि सेपरेशन हुई भी है। आप में से कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में अच्छा कर रहे हैं और आप डेस्परेट नहीं हैं किसी भी रिलेशनशिप में जाने के लिए। आपने ये सोचा है कि जब मेरा डिवाइन टाइम आएगा वो इसी इंसान के साथ हो या किसी और के साथ हो तो आप उसमें खुश होंगे। आप अपनी सिंगल एनर्जी को अच्छे से यूटिलाइज़ करेंगे, अपनी लाइफ में ग्रो करेंगे, आपने ये सोचा है। तो मुझे आपकी एनर्जी में कोई डेस्परेशन नज़र नहीं आ रही है। I really feel कि you are comfortable in your own skin. आप अपने आप में बेहतरी लाना चाह रहे हैं। Basically you are focusing on yourself and trusting कि मेरे लिए जो भी अच्छा होगा, जो भी होगा अच्छा होगा मेरे लिए, और अगर ये मेरे सोलमेट हैं तो ये मुझे फाइंड आउट कर लेंगे। And then free yourself, it's time to take back control of your life. और यही आप कर रहे हैं इस वक्त। आप अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथ में कर रहे हैं इस सेपरेशन में। और मुझे ऐसा लगता है कि ये सेपरेशन में आपके पर्सन के जो लिमिटिंग बिलीफ्स हैं, because this is eight of swords, उनके जो लिमिटिंग बिलीफ्स हैं कमिटमेंट को लेकर, सेटल डाउन होने को लेकर, अब उनका टाइम आ चुका है कि वो इन थॉट्स से ख़ुद को आज़ाद करें। सो वो भी यहाँ पर काफ़ी कुछ लर्न कर रहे हैं। सो मुझे ऐसा लगता है कि मे बी आपकी लाइफ में आपने लोगों को बहुत प्रायोरिटाइज़ किया, बड़ी अहमियत दी और अपनी हैप्पीनेस उनके हाथ में सौंप दी, बट अब जाकर आपको ये रियलाइज़ हो गया है कि आप अकेले भी खुश रह सकते हैं, आप अपनी हैप्पीनेस खुद भी क्रिएट कर सकते हैं। बेसिकली लोगों ने और रिलेशनशिप्स ने आपको इतना थका दिया है कि फाइनली आपने ये लेसन लर्न कर लिया है कि सिंगल रहने में कोई मसला नहीं है, आप सिंगल रह कर भी खुश रह सकते हैं। अमेजिंग मैसेज है, मे बी सबके लिए ना हो, बट uh, मुझे ये एनर्जी बहुत फील हो रही है एम्प्रेस के साथ और फिर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स के साथ, क्योंकि ये जो दो कार्ड्स हैं ना, इन दोनों को, एम्प्रेस को या क्वीन ऑफ वॉन्ड्स को कोई मसला नहीं है अगर लोग उनकी वर्थ नहीं पहचान रहे, because they know their worth और वो अपने ऑथेंटिक ट्रूथ में खड़े हैं।
और उन्हें पता है कि अगर कोई मुझे आ, वो जगह नहीं दे रहा तो मुझे वहाँ से डिटैच हो जाना है और मुझे पता है मेरी वर्थ क्या है। सो, आप मेल हो या फीमेल हो, you know your worth. So आपके लिए क्या एडवाइस है या क्या मैसेज है, लेट्स सी। वैसे तो मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत पावरफुल हैं, आपको पता है कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, बट फिर भी एक मैसेज आपके लिए ले लेते हैं। सो, ये जो इंसान है ये आपके पास आ रहे हैं, बट स्टिल उनको बहुत सा वर्क करने की ज़रूरत है। इतने सारे आ गए हैं, अब क्या करें, रख लेते हैं, मुझे लगता है इम्पॉर्टेंट हैं। So we have expansive. Every day I'm learning new things and expanding into my highest potential. Books हैं यहाँ पर एंड यहाँ पर ये बंदा रीड कर रहा है। I really feel कि आपके पर्सन भी हर दिन कुछ नया लर्न कर रहे हैं और आप भी। This is such a nice card. आप ऑलरेडी लर्न कर रहे हैं, इस कार्ड में तो ये आ गया है, या लर्न करें जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए। Projecting. Rather than reacting and projecting my emotions onto others, I remember no one is to blame. No one is responsible for the emotions that I feel. When someone says or does something that brings up strong emotions within me, I have the choice in how I respond. Amazing message आया है। I'm amazed, क्योंकि मैं अभी आपसे यही बात कर रही थी कि आपको ये चीज़ बॉदर नहीं करती कि अब लोग क्या कह रहे हैं या आपको जान रहे हैं या नहीं। You know your worth और आपको पता है अब आपको किसको रिस्पॉन्ड करना है, कैसे रिस्पॉन्ड करना है। आपके ऊपर लोग अपने फियर्स और चीज़ें जब प्रोजेक्ट करते हैं, जैसे आपके पर्सन ने किया, आपको पता था कि ये उनका प्रॉब्लम है, it has nothing to do with your worth और वैल्यू। ये चीज़ आपने लर्न की है। Together, I love working together with others and how it makes once impossible dreams possible. I see there is strength in unity and how much we can accomplish together. Asking for help is not weak, it is powerful. So this is maybe you need to do right now. Maybe ये एक चीज़ है जो आप शायद अभी ना कर रहे हों। मे बी आप ये कह रहे हों कि मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है and I am fine on my own और मुझे किसी इंसान की ज़रूरत नहीं है। बट uh, कोई ऐसा है जिसके साथ मिलकर आपको वर्क करना चाहिए, आपके फैमिली में, आपके फ्रेंड्स में कोई सिंसियर फ्रेंड, कोई sincere family member, your mother, your sister, कोई ऐसा है जिससे आप शेयरिंग भी कर सकते हैं, जिसके साथ आप मिलकर कोई काम कर सकते हैं, आइडियाज़ शेयर कर सकते हैं। और यूनिटी इज़ स्ट्रेंथ, यहाँ पर ये मैसेज भी आ रहा है। सो मे बी आपने किसी की भी तरफ देखना छोड़ दिया है, आपको किसी से हेल्प नहीं चाहिए, आप उस स्टेट ऑफ माइंड में हैं।
बट कुछ अच्छे लोग आपके इर्द गिर्द हैं जिनसे अगर आप हेल्प के लिए बोलोगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है और ये एक पावरफुल एक्ट है, इससे कोई इंसान वीक नहीं होता है। सो, आपके पर्सन की तरफ से चैनल्ड मैसेजेस देखते हैं। ऑलरेडी हमारे पास दो आ गए हैं, तीन आ गए हैं। वी आर टू डिफरेंट. आप और आपके पर्सन बहुत डिफरेंट हैं, इसमें कोई शक नहीं है और शायद इन्हीं डिफरेंसेस की वजह से आप लोग अलहदा हुए। Obviously you are my family, but अलहदा होने के बाद उनको रियलाइजेशन हुई कि आप उनकी फैमिली हैं। I want to be authentic. Oh my God, इतने सारे कार्ड्स में से यही कार्ड आया है और किंग ऑफ सोर्ड्स हमने देखा और हम यही बात कर रहे थे कि ये इंसान इस बार आपके साथ ऑथेंटिक होना चाहते हैं, क्लैरिटी देना चाहते हैं। एंड कार्ड नीचे गिर गया and this is no. No का मतलब है now is not the right time, but it will happen. And bottom पर हमारे पास है I want success. So yes, उन्हें सक्सेस चाहिए अपनी लाइफ में भी और इस कनेक्शन में भी। Coming to get you. So maybe अभी वो प्रिपेयर कर रहे हैं ख़ुद को, अभी तो वो लर्न कर रहे हैं काफ़ी कुछ। सो आई फील कि ये इंसान आपकी तरफ आएंगे और आपकी खूबसूरत एनर्जी, आपकी मैग्नेटिक एनर्जी उनको आपकी तरफ खींच रही है। सो, आपके पर्सन की एनर्जी मुझे ओवरऑल जैसा हमने देखा कि इमेच्योर नज़र आई, कमिटमेंट इश्यूज़ नज़र आए, कमिटमेंट का फियर नज़र आया। सो, ये चीज़ें हैं, बट I do सी कि ये इंसान आपसे प्यार भी करते हैं, चलना चाहते हैं आपके साथ। So you are the only one जो उनकी ज़िंदगी में आप जैसा कोई पहला ही इंसान आया है जिससे मिलने के बाद वो मजबूर हो गए हैं कि वो अपने आप को बदलें। So let's start with your yes and no. We have R S K U H D C eight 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 Z number 10 8 T Q B R Q M C 2 2 2 U P E I S W C. आपका आंसर आया है आस्क ए फ्रेंड 1111। सो इसका मतलब ये भी है कि ट्रस्ट योर इंटुइशन, इसको हम ऐसे भी कंसिडर करते हैं। सो ये हैं आपके लेटर्स और नंबर्स, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये थी आपकी रीडिंग। आई रियली होप कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रही। कुछ भी आपको पसंद आया आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मेरी आप सब लोगों के लिए ढेर सारी दुआ है, आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.